कारूल बाक स्थित होटल अरपित पहलेस का मालिक कतर से लोटने समय आईजी आई एरपोर्ट पर गिरफतार किया गया है नए दिल्ली करूलबाक स्थित अरपित होटल अगनिकांड मामले में फरार चल रहे होटल मालिक राकेश गोयल को IGI एरपोर्ट से क्राइम ब्राज ने गिरफतार कर लिया वहां इंडिगो की उडान संक्या 6702 में कतर से बारत लोटा था 12 फरवरी को होई अगनिकांड में 17 लोगों की मौत हो गई थी जिन में एक ISI ओफिसर भी था क्राइम ब्राज के DCP राकेश देव ने बता कि एरपोर्ट पर इमिग्रेशन ओफिसर को जानकारी मिली थी कि फ्लाइट में आरोपी सफर कर रहा है जानकारी मिलते ही राकेश को एरपोर्ट पर हिजरासत में लेकर क्राइम ब्राज के हवाले कर दिया गया रहिवार को राकेश को कॉट में पेश किया जाएगा जहां से 6 दिनों की रिमांड मिल गए इस बीच करूलबाग इलाके में 71 होटलों की फायर एजेंसियों ने फायर विभा को फैसली कर दी है